जै श्रीडाम बहुत स्वागत आपका आपके अपने बेहत खारिकम एश्ट्रो मंत्रा में मैं हूँ आपके शाथ आपका अपना डॉक्टर राजमिश्रा किसी ने बहुत सुन्दर कहा था रिस्तों को वक्त दीजिए तोफे नहीं ताज महल सब ने देखा लेकिन मुम्ताज नहीं तो इस कारण से हमें प्रयास करना चाहिए कि हम अपने रिस्तों को वक्त दें बड़े बड़े तोफे देने की आउश्रक्ता नहीं है सो आज का कारिक्टम आपके लिए बहुत खास होगा बात करेंगे आपके पूरे दिन को ले करके क्या करना है क्या नहीं करना है क्या खाश है किस पर शाओधानी रखना है कौन सी दिसा अच्छी है एक सब कुछ बिस्तरित चर्चा आज के कारिक्टम में आपके लिए आज का जो दिन है वो रवीवार रहेगा आज हम बात करेंगे 25 अगस्त 2024 के पंचांग को खास करके संबद 2021 रहेगा भादरपद किश्नपक्ष शप्तमीत थी रवीवार का दिन और भरणी नच्छत्र आज राहुकाल रहेगा शाम को 5 बच करके 13 मिनट से और 6 बच करके 49 के 48 मिनट तक अभिजित महुर्थ आखिर क्या होता है अगर दिन में कोई कारे करने के लिए कोई समय नहीं मिल रहा हो तो उस कारे को अभिजित महुर्थ के अंतरगत किया जा सकता है जनरली बहुत सारे ऐसे कारे होते हैं जिनको हम नहीं कर पाते हैं आप सोचिए आपको कारे हैं जिनको आप जनरली उसके लिए महूरत आप पूछते हैं और महूरत नहीं मिलता है तो प्रद्दिन का एक महूरत होता है उसको अभिजीत महूरत कहा जाता है जिस महूरत के अंतरगत आप इस समय सारे ग्रह अपने अपने दिशा में अनकूल परिस्थिती में होते है तो आप उस कारे को कर सकते हैं आज का दुष्ट महूर्थ क्या रहेगा जो अशुब महूर्थ कहा जाता है जिस समय जो ग्रहों का कॉंबिनेशन होता है उनका इस प्रकार परिस्थिती बनती है कि एक नकारात्मक उर्जा का संचार होता है तो ऐसे कंडिशन के अंतरगत उसको दुष्ट महूर्थ कहा जाता है दुष्ट महूर्थ के अंतरगत हर कारे को वर्जित करना चाहिए आज का दुष्ट महूर्थ जो रहेगा वो शाम को पांच बज़े से ले करके पांच बच करके अठावन मिनट तक का जो समय होगा वो दुष्ट महूरत का समय होगा इस समय पर कोई भी महत्पूर्ण कार नहीं करना है सो ये रहा आज का पंचांग अब आई ये चर्चा हम प्रारम करते हैं मेश शे ले करके मीन राशी तक का आज का दिन किस प्रकार व्यतित होगा तो सबसे पहली राशी पर चर्चा करते हैं हमारी मेश राशी के प्रति आज का जो दिन होगा वो किस प्रकार होगा तो मेरे मेश्रासी के प्यारे जातिका आज का दिन सांदार रहेगा सबसे पहली चीज़ आपको बता रहा हूँ विवाह के लिए आज कुछ प्रयास किया जाएगा तो उसका रिस्पॉंस बहुत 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 होगा लाइकर आप मैरेज विवरों में रिजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं या मैरेज के लिए किसी से बात करना चाहते हैं किसी को प्रपोस करना चाहते हैं तो उसके लिए आज किया गया प्रयास निश्चत रूप से बहुत बेहतरीन होगा लड़के लड़की वाले देखने आएंगे तो भी आज रिस्तात होने का बेहतरीन योग है शावधानी किस प्रकार की रखनी है क्रोध करने से बहुत बचने की आवश्रेक्ता है तेजगती से वहन चलाने की आउश्रिक्ता नहीं है आज आपके लिए भूरा रंग, दोका अंक, पूर्वदिशा लाप्टद होगी भगवान आपको सुखी रखें बात करेंगे रासी ब्रिस को ले करके तो मेरे ब्रिस रासी के प्यारे जातक जाती का आज के दिन की अगर हम बात करते हैं तो आज क्या खास रहने वाला है एक तो किसी भी कॉम्पटीशन के छेत्र में आपको बहतरीन रिजल्ट मिलने का योग दिख रहा है शत्रू भी आज मित्रता वाला ब्योहार करेंगे बहुत दिन से रुके हुए कारे आज आज आपके पूरे होंगे किसी से बहुत दिन से मनमुटाव चल रहा था बात नहीं हो रही थी तो उनसे आज बात चीत होगी कोई बहुत रुका हुआ कारे आज बनने वाला दिख रहा है शाओधानी किस प्रकार की आज आपको रखनी है एक तो शबushे पहले आज किसी वकील यानि कोट का चहरी से related किसी मामले के लिए यथ किसी वकील से आप मिलना चाहते हैं या कोई सूर्स इत्यादी लगाना चाहते हैं उस पर आज बिल्कुल प्रयास ना करें आज उस पर कोई काम करने से आपको लाब नहीं मिलेगा जामुनी रंग, चार का अंक, उत्तर दिशा आपके लिए लाप रद होगी बात करेंगे राशी मिथुन को ले करके तो मेरे मिथुन राशी के प्यारे जातक जाती का आज आपका दिन दो-तीन चीजों को लेकर बहुत शांदार रहेगा परिवार के शाथ आज समय बतीत होगा बच्चे आज बड़ा अनकूल वियोहार करेंगे बहुत दिन से जो गुस्रा थे बच्चे आपके हिसाब से वियोहार नहीं कर रहे थे आज वो आपके हिसाब से वियोहार करने वाले है मन प्रसन रहेगा संतान को लेकर के किये गए प्रयास आज अच्छे रिजल्ट देने वाले होंगे बिद्या अध्येन में आज समय बतीत होगा मित्रों के शाथ मुलाकात होगी क्या नहीं करना है शेयर मार्केट में आज पैसा बिल्कुल नहीं लगाना है कर्ज देना नहीं है कर्ज लेना नहीं है एक का अंक लाल रंग पूर्वदिशा आपके लिए लाप रद होगी बात करेंगे रासी करक को ले करके मेरे करक रासी के प्यारे जातक जातिका आज के दिन की अगर बात की जाए तो आपके लिए बहतरीन रहने वाला है एक तो प्रॉपटी से रिलेटेड जो काम रुके हुए थे वो आज बनेंगे किसी ऐसे जगे पर आज जाने का मौका मिलेगा जिसके बारे में आप बहुत दिन से सोच रहे थे या सोच रहे थी आज दिल की बात कहने के लिए सबसे अनकूल समय है जो भी आपके दिल में एक बात है जिसको भी कहना चाहते हैं या कहना चाहती है उसको प्लीज कर दीजिए क्या नहीं करना है आज नई नौकरी के लिए अपलाई पैत्रिक संपत्ति के बटवारे के लिए आज प्रयास बिल्कुल नहीं किया जाना चाहिए पीला रंग साथ का अंक पस्यम दिशा आपके लाप्रद होगी बात करेंगे रासी सिंग को ले करके तो मेरे सिंगरासी के प्यारे जातक जातिका आज के दिन की अगर बात की जाए तो आपका दिन आज धार्मिक वातावरण से पूरी तरह परिपूर रहने वाला है आज मन में एक तो धार मिक्तावत पन होंगी लेकिन आज प्रदेशिक यात्रा है काफी सारी होने वाली है आज काफी सारे घूमने जाने वाले हैं किसी अलग प्रदेश में जाने वाले हैं इबन विदेश यात्रा के भी आज का संयोग पूरी दरह से बन रहा है भाई बहनों से थोड़े रिष्टे बिगडने का योग है वहाँ पर शावधानी की आवश्यक्ता है क्या करने से आज बचने की आवश्यक्ता है एक तो सबसे पहले नसीली पदार्थ का सीवन आज बिलकुल नहीं करना है जमीन से रिलेटेड कोई सोदा इत्यादी आज बिलकुल नहीं करना है आज आपके लिए काला रंग, छेका अंक, उत्तर पूर्वियानी नौर्थीश जो दिशा है वो आपके लिए निस्चित रूप से बहुत लाप्रद होने वाली है बात करेंगे राशी कन्या को लेकर के तो मेरे कन्या राशी के पहरे जातक जातिका आज जो आपका दिन रहेगा वो बहतरीन रहने वाला है कुछ परिस्थितियों को लेकर के कुछ साउधानियों के शाथ एक तो आर्थिक लाव आज आपका होगा किसी को आपने पैसा दिया हुआ था, वापस देने की भात करें, वापस देने आएं, या आप उनके साथ जा करके प्रयास करें पैसे प्राप्ती का, तो उसका positive response आपको जरूर प्राप्त होने वाला है, घर में आज परिवार के साथ समय वितीत करेंगे, फैमली में कोई उत् क्या नहीं करना है, वाहन बहुत सावधानी के साथ चलाना है, खास करके किसी पुराने मित्र के शाथ, आज मिलने का प्रयास नहीं करना है, वहां सतुरता होने का योग दिख रहा है, आज आपके लिए नीला रंग बहुत लाप्रद रहेगा, और आज आपके लिए तीन का अंक लाप्रद रहेगा दक्षण दिसा आपके लिए लाप्रद होगी भागवान आपका जीवन शुक में रखें बात करेंगे रासी तुला को ले करके तो मेरे तुला रासी के पहरेजा तक जातिका आज आपका दिन शांदार रहेगा और वो शांदार दिन किस प्रकार से आपके लिवतीत होने वाला है बहुत दिन से शरीर में चल रही पीड़ा शरीर में हो रहा रोग आज उसको दूर करने का रास्ता प्राप्त होगा आप अपने आपको स्वस्थ फील करेंगे आज कई सारी आप यात्राएं करेंगे किसी की तरफ से आज पुरुषकार इत्याद या किसी कारी के लिए अप्रिशेशन इत्यादी आपको आज मिलने जा रहा है आज परिवार के लोग भी आपके किये गए कारियों के लिए आपकी शरहना करेंगे तो आज का दिन आपके लिए बेहतर रहने वाला है क्या नहीं करने की आवश्यक्ता है जीवन साथी से आज बिलकुल नहीं उलजना है नए कारे को प्रारम करने के लिए नए ब्यापार या नई नौकरी को प्राप्त करने के लिए आज प्रयास नहीं करना है आज आपके लिए चार का अंक, पीला रंग और उत्तर दिशा बहुत सांदार रहेगी भगवान आपके जीवन को सुखी रखें यही शुब कामना बात करेंगे रासी ब्रिश्चिक को लेकर के आज का दिन कैसा व्यतीत होने वाला है तो मेरे ब्रिश्चिक रासी के प्यारे जातक जातिका आज का दिन आपके लिए बहुत सांदार रहेगा एक तो आज बिदेश्चे शंबंदित जो रुका हुआ कार्य है उसको लेकर के पॉजटिब नियूज आए इस प्रकार की परिस्थिति आपके लिए आज दिख रही है शात में कोट का चहरी से रिलेटेड कोई मामला है और उसमें कोई मदद कर सकता है उससे आज जा करके आप बात कीजिए बहुत सुन्दर सपोर्ट आपको प्राप्त होने वाला है जीवन शाती के साथ जो तनाव चल रहा था उसको दूर करने के लिए आज अगर प्रयास किया गया तो आपको शफलता देने वाला होगा क्या नहीं करना है एक तो नए वाहन को आज बिलकुल नहीं खरीदना है वो आपके लिए फायदे मन नहीं होता हुआ दिख रहा है शात में नए जमीन या मकान का बयाना इत्यादी देने से आपको बचने की आवश्यक्ता है आज आपके लिए पीला रंग, शात का अंग और दक्षन दिसा लाप्रद होगी बात करेंगे रासी धनू को लेकर के कैसा ब्यतीत होगा आज आपका दिन तो मेरे धनू राशी के पैरे जातक जातिका आज के दिन की अगर बात की जाए शेर मार्केट से खास लावका योग है आपके लिए आज लोट्री, शट्टा, जुवा, शेर मार्केट इस तरफ से पैसा आता होगा दिख रहा है आज कहीं से कमीशन की प्राप्ती होती हुई दिख रही है आज बच्चों के ससुराल की तरफ से किसी से मुलाकात हो और कुछ पॉजटिव चर्चा हो इस प्रकार की परिस्थती है क्या नहीं करने की आउश्यक्ता है, बच्चों को डाटने की आउश्यक्ता नहीं है मित्रों को आज पैसा इत्यादी देना आपके लिए नुक्चान दायक होगा आज आपके लिए पांच का अंक, पीला रंग और पुर्व की दिशा लाप्रद होगी भगवान आपका जीवन खुशियों से भरपूर रखें, यही सुबकामना है बात करेंगे रासी मकर को ले करके, मेरे मकर रासी के प्यारे जातक जातिका आज अगर आपके दिन की बात की जाए, बहुत सांदार रहेगा किस चीच को ले करके, देखो, आज नौकरी के लिए अपलाई कीजिए बैट करके नौकरियों के लिए अपलाई कीजिए पॉजिटिव रिस्पॉंस आएगा कारे को ले करके हाँ प्रॉपटी से रिलेटेड आज कारे करने के लिए अच्छा दिन नहीं है वाहन खरीदने का अज अच्छा दिन नहीं है ये दो चीजे विश्रेश ध्यान रखना है आज आपके लिए काला रंग छेकांग और दक्ष कराओं का दिन है आज भगवान की किरपा प्राप्ती का दिन है आज अपने भाग्य को उदय करने का सबसे सुन्दर दिन है आपके लिए आज आपकी ब्यस्तता धर्म से रिलेटेड इस्पेशलिजम की तरफ रहने वाली है आज आप कुछ बिभिन्द कारिक्रमों में आप कारिक्रम की अंतरगत रहेगी लेकिन वो सारे कारिक्रम धर्म से रिलेटेड होंगे इसको ध्यान रखिएगा आज क्या करने से आपको बचने की आवश्यक्ता है भाई बहनों से बिलकुल नहीं उलजना है बटवारे संपती इत्यादी के बटवारे को ले करके कोई भी चर अचा करने से आज आपको बचने की आवश्यक्ता है आज आपके लिए लाल रंग एक का अंक और पुर्वदिसा बहुत लाप्रद होगी भगवान आपके जीवन को सुखमे रखें बात करेंगे रासी मीन को ले करके तुम्हेरे मीन रासी के प्यारे जातिका आज आपका द उस पर चर्चा होगी उसको लेकर के कुछ पॉजटिब निउस मिलेगी प्रापटी को लेकर के कुछ ऐसा चल रहा था जिसमें विबाद इत्यादी चल रहा था तो आज उसको सौल्ब करने का आप प्रयास करने वाले हैं या करने वाली हैं लेकिन क्या नहीं करना है किसको लेकर के शावधान रहना है एक तो आज किसी को कर्ज बिल्कुल नहीं देना है वाहन आपको बहुत सावधानी के साथ चलाना है नसीली पदार्थ के सेवन से आपको बिल्कुल बचने की आउश्यक्ता है भगवान आपके जीवन को सुकमे रखें यही शुब कामना आपके ल बात करते हैं आज के महाउपाए की क्या है आज का महाउपाए जो हमारे दिन को बनाने वाला है और क्या आज नहीं खाना है आज आपको मूंग खाने से बचना है ध्यान रखिएगा आज मूंग की दाल इत्यादिया मूंग का सेवन आज हानिकारक हो सकता है ग्रहों का जो प्रभाव रहेगा वो इस प्रकार का रहेगा कि मूँ खाने से हमको नुक्षान करें इस प्रकार की कंडिशन है लेकिन आज घर से निकलते वक्त किसी इंपोर्टेंट काम पर जाते वक्त और किसी इंपोर्टेंट काम को करने के लिए ऐसा क्या करें जिस्षे आपका कारे नि भर्गो देव श्यधी मही धियो योना प्रचोदयात। इस मंत्र को पांच बार बोली और गंगा जलका पान कर लिए। आप देखिएगा आपके शरीर की उर्जा बदल जाएगी। आपके शरीर की कांती आभा बदल जाएगी। और जिस कारी को शंकल्प करके घर से निकलें करेंगे उस कारी में आपको निश्चित रूप से पॉज्टिव रिजल्ट प्राप्त होगा। भगवान आपके जीवन को शुक मैं रखें। इसी शुक कामनाक्षात। बहुत धन्यवाद। जैश्री डाम।